अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल ट्रिक शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप अपनी शर्ट को लूज़ कर सकते हैं अगर वो आपकी टाइट हो गई है। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी किस तरीके से आप अपने शर्ट की दामन की चौड़ाई को भी थोड़ा सा लूज़ कर पाएंगे। इस वीडियो में आपको बहुत ही इजी ट्रिक बताऊंगी जिसको फॉलो करते हुए आपकी Kameez की नीचे से चौड़ाई भी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी और उसके साथ ही साथ आपकी जो लोअर पार्ट से जो आपकी शर्ट है वो भी काफ़ी हद तक लूज़ हो जाएगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। मेरा चैनल अब तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो रेड बटन पे क्लिक करके कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैंने शर्ट ले ली है, मेरी यहाँ से इस जगह से बहुत ज़्यादा टाइट है तो मुझे तकरीबन दो से तीन इंच जितनी लूज़ करनी है। उसके साथ साथ मैं ये भी चाहती हूँ कि मेरी नीचे की जो चौड़ाई है वो भी थोड़ी लूज़ हो जाए। उसके लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ। जो आपकी साइड वाली जो, जो चौड़ाई की साइड की जो चाक होते हैं उस पर जो डबल फोल्डिंग हुआ हुआ होता है कपड़ा, या अगर आपका पलटा लगा हुआ है या डबल फोल्ड हुआ हुआ है, उसको आप सबसे पहले उसकी सिलाइयों को खोल दें इस तरीके से। मेरा ये डबल फोल्ड हुआ हुआ था तकरीबन एक इंच जितना, तो मैंने उसको खोल दिया। यहाँ पे ऊपर से जो शेप की चौड़ाई थी वो भी मैंने अंडर आर्म्स तक खोल दी है। यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साइड से इसी तरीके से किया है मैंने। जो इसकी साइडों के चाक की सिलाइयाँ थी वो भी खोल दी हैं और ऊपर से जो शेप की सिलाई थी वो भी अंडर आर्म तक मैंने खोल दी है। तो यहाँ पे देख, देख सकते हैं आप। उसके बाद हम यहाँ मैं शर्ट को कर दूंगी उल्टा और इस तरीके से ये जो हमने सिलाइयाँ खोली हैं इसको प्रेस करके अच्छे से सीधा कर लूँगी ताकि मुझे पता चले कि मेरी कितनी चौड़ाई बढ़-, बढ़ी है इसको सिलाइयों को खोलने से। तकरीबन मैंने एक इंच जो हमारा फोल्ड साइड से फोल्डिंग हुई भी होती है Kameez, कम से कम से कम भी अगर आप कपड़ा फोल्ड करते हैं तो एक इंच जितना तो आया ही होता है। तो दोनों तरफ से एक एक इंच जितना मेरा खुला तो दो इंच तो मेरी चौड़ाई लूज़ हो ही गई थी। तो अब मैं क्या करूँगी, इसकी फोल्डिंग के लिए मैं इसको दोबारा डबल फोल्ड नहीं करूँगी ताकि मेरी फिर से जो दो इंच की जो चौड़ाई बढ़ी है वो फिर से ना कम हो जाए। यहाँ पे मैंने Kameez को कर लिया है उल्टा और इसको इस तरीके से कर लेंगे हम लोग बिल्कुल इक्वल, और बिल्कुल इक्वल करते हुए इसको इस तरीके से तह लगा कर रखेंगे। यहाँ एक, अ, जो फ्रंट साइड और बैक साइड को एक दूसरे के ऊपर अच्छे से सेट करने के बाद इस तरीके से फोल्ड किया है। अब हमने यहाँ पे इसके निशान लगाने हैं, किस तरीके से हमने लूज़ करनी है वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी।
सबसे पहले तो आपने यहाँ से यहाँ तक की मेजरमेंट ले लेनी है। जितना भी आपका ये वाला, ये वाली मेजरमेंट होगी, जितना भी आपकी Kameez की मेजरमेंट है वहाँ से देख के रख लेनी है यहाँ से यहाँ तक। उसके नीचे जो होंगे वो हमारे चाक होंगे और यहाँ से यहाँ तक जो कपड़ा है वो हमने लगाना है यहाँ पे जो उसको लूज़ करने के लिए। तकरीबन आपने ये, सबसे पहले तो आपने नीचे से यहाँ से डबल फोल्डिंग करनी है। ये चार तहें ली हैं मैंने कपड़े की, ये आपने ख्याल रखना है, Kameez के दोनों तरफ हमने लगानी है तो चार तहें ही आपने कपड़े की लेनी है। नीचे से डबल फोल्डिंग के लिए और इसकी जो चौड़ाई ली है वो तीन इंच ली है, ये भी आपने ख्याल रखना है। चौड़ाई मैंने ली है तीन इंच और उसके बाद मैंने नीचे से फोल्डिंग के लिए मोड़ दिया आयरन के साथ और ऊपर से यहाँ पे ऊपर जहाँ भी अंडर आर्म्स तक मुझे लगाना है वहाँ तक इसको सेट करके रख लिया। और कपड़े की चार तहें ली हैं, ये आपने ख्याल रखना है। उसके बाद इस तरीके से आपने तिरछी रेब देनी है, क्योंकि मुझे हिप्स वाली जगह से ये Kameez ज़्यादा टाइट है तो वहाँ से मुझे ज़्यादा लूज़ चाहिए है, तो वहाँ से मेरी ज़्यादा तकरीबन तीन इंच जितनी लूज़ हो जाएगी। दोनों साइड से तीन इंच, तीन तीन इंच की होगी तो मेरी तकरीबन छः इंच जितनी नीचे से लूज़ हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए तिरछी शेप दे दी है। ऊपर मुझे जो चेस्ट वाली जगह से बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं चाहिए तो मैंने ऊपर से तिरछी दी है। अगर आपको ऊपर से भी लूज़ चाहिए तो आप स्ट्रेट इसकी सिलाई लगा सकते हैं, स्ट्रेट कटिंग कर सकते हैं इसकी। तो यहाँ पे मैंने तिरछी शेप देने के बाद इसको इस तरीके से कट कर लिया है। ये मेरी चार तहें थी, दो एक साइड से दो एक साइड के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ पे कटिंग हो चुकी है इसकी। अब अलग-अलग कर लूँगी मैं इन चारों तहों को। ये मेरी ऊपर की जो कटिंग है वो होगी। उसके बाद ये मैंने तकरीबन दो दो इंच जितने चार पैनल लिए हैं नीचे पलटा लगाने के लिए। नीचे से साइडिंग की डबल फोल्डिंग मैं अब नहीं करूँगी, यहाँ से मैं पलटा लगाऊंगी जो मैं उल्टी साइड पे फोल्ड कर दूंगी, जिसमें मैं हाफ इंच से भी कम जितना कपड़ा दूंगी। यहाँ पे मैं कट लगा दूंगी जिससे मुझे पता चल जाएगा ये नीचे वाला पार्ट मेरे चाक का है और ऊपर वाला पार्ट मेरी शेप का है। तो सबसे पहले हम लोगों ने ऊपर शेप वाली शेप वाली साइड पे जो हमने पैनल कट किए थे, जो ऊपर वाली शेप में को लूज़ करने के लिए, वो सबसे पहले स्टिच कर लेंगे। उसके, उससे सबसे पहले हमने नीचे वाली जो साइड है उसकी इस तरीके से डबल फोल्डिंग करके सिलाई लगा लेनी है चारों की। दोनों साइड पे हमने दो दो लगाने हैं तो चारों की एक साइड पे ही नीचे से डबल फोल्डिंग के बाद सिलाई लगा ली। उसके बाद अब हमने इसको वन बाय वन करके जो शेप है चाक, ये देखिए हमने जो चाक का कट लगाया था उससे ऊपर की तरफ हमने इस तरीके से दोनों की सीधी साइड को जोड़ते हुए, जो कपड़ा है शेप का जो हमने कट किया था उसकी सीधी साइड और Kameez की सीधी साइड को आपस में जोड़ते हुए इस तरीके से ऊपर तक सिलाई लगाएंगे ताकि नोक वाली साइड हमारी अंडर आर्म्स की तरफ आएगी और जो चौड़ाई वाली साइड है वो हमारी नीचे हिप्स की तरफ आएगी। तो सेम इसी तरीके से आपने दोनों साइड पे लगाना है। ये देखें एक तरफ लगा और फिर बैक साइड पे भी सेम इसी तरीके से जो हमने चाक वाला कट लगाया था वहाँ से करना है। ये जो नीचे से हमने डबल फोल्डिंग की है इसको नीचे वाली साइड पे ही आपने रखना है, ये आपने ख्याल रखना है। उसके बाद इस तरीके से हमने ऊपर की तरफ ये जो नोक वाली साइड है उसको अंडर आर्म्स की तरफ करते हुए इस तरीके से स्ट्रेट सिलाइयाँ लगा लेनी है।
यहाँ पे देखें, अब इसको सीधा करेंगे तो कुछ इस तरीके से आएगी। और इस तरीके से करने के बाद अब ये जो सिलाई है, ये जो हमने जो कपड़ा लगाया है, इसकी शेप की सिलाई लगा लेंगे। तकरीबन हाफ इंच जितना कपड़ा अंदर देते हुए बस, और इसकी शेप की सिलाई लगा लेंगे। शेप बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बनेगी, थोड़ा लूज स्टाइल बनेगा और पहना हुआ बहुत ही stylish लगेगा। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप लोग, अगर आपकी शर्ट कोई टाइट हुई भी है तो। इस तरीके से ऊपर तक हम लोग अंडर आर्म्स तक इसकी सिलाई लगा देंगे और इसकी नोकों को इस तरीके से अंदर की तरफ ही कवर कर देंगे। अब जो नीचे वाली साइड थी हमारी, उसको हम पलटा लगा के उल्टी साइड पे फोल्ड कर देंगे। जो हमने पलटे के लिए दो दो इंच का कपड़ा कट किया था, पलटा इस तरीके से लगाना स्टार्ट करना है हमने। ये जो हमने ये वाली सिलाइयाँ लगाई थी वहाँ से इस तरीके से, और इस उसको इस पलटे को हम उल्टी साइड पे फोल्ड कर देंगे। तुरपाई करना चाहते हैं तुरपाई कर लें, अगर आप सिलाई लगाना चाहते हैं पलटे की भी तो सिलाई भी लगा सकते हैं। ये देखें इस तरीके से बैक साइड पे भी इसी तरीके से पट्टा लगा देंगे। और जो हमने डबल फोल्डिंग जितना खोला था तकरीबन एक इंच जितना, एक से डेढ़ इंच जितना, वो मेरा एक, उसको जो चौड़ाई को चौड़ाई को बढ़ाने के लिए काफ़ी था। दोनों साइड से मेरा एक एक इंच जितना बच गया, तो दो इंच मेरी Kameez की चौड़ाई भी ज़्यादा हो गई थी और हिप्स से तो मैंने तीन तीन इंच लूज़ कर लिया, तो वो मेरी शर्ट बहुत ही परफेक्ट बन गई थी। यहाँ पे देखें दो पिछली साइड पे भी पलटा लगा लिया है। सेम इसी इसी मेथड को फॉलो करते हुए आपने दूसरी साइड पे भी आपने सेम इसी तरीके से करना है। यहाँ पे देख सकते हैं दोनों तरफ मैंने लगा लिया है और पलटा और उसको उल्टी साइड पे करके फोल्ड करके तुरपाई कर ली है। यहाँ पे देख सकते हैं। और ये जो हमने बीच में जो कपड़ा लगाया था वो कुछ इस तरीके से आया है हिप्स वाली साइड से। और अब मैं आपको इसको सेट करके बताती हूँ। दोनों तरफ मैंने ये कपड़ा लगा लिया है और देख सकते हैं आप लोग इसकी चौड़ाई यहाँ से बढ़ गई है हिप्स वाली साइड से, नीचे से भी Kameez की चौड़ाई काफ़ी हद तक बढ़ गई है और ये ऊपर से एक डिफरेंट सा स्टाइल बन गया है जो पहना हुआ बहुत ही stylish लग रहा था। बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था कि मैंने यहाँ पे कोई जुगाड़ लगाया है इसको लूज़ करने के लिए, बिल्कुल ऐसा ही लग रहा था कि ये Kameez का स्टाइल ही ऐसा है। दोनों साइड से हिप से यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी हद तक लूज़ हो चुकी है मेरी शर्ट। और अगर आपकी भी शर्ट टाइट है तो इस मेथड को फॉलो करते हुए अपनी शर्ट को लूज़ करें तो बहुत ही stylish भी लगेगी और आपकी जो बेकार सी शर्ट है वो भी काम में आ जाएगी। यहाँ तक वीडियो देखिए और मेरी ये बहुत ही ईजी सी ट्रिक अगर आपको पसंद आई है तो लाइक के बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE किए बिना भी बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी, तब तक के लिए मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।